Hey guys, welcome to the vlog. आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे हम लोगों ने अंडर 4000 रुपीज़ में dalhousie का टूर किया था। So let's get started. सबसे पहले मैं इस टूर का एक छोटा सा ओवरव्यू आपको दे देता हूँ। ये टूर हमारा था 4 डे 3 नाइट्स का, जिसमें हम लोगों ने प्लान किया था कि हम 2 नाइट्स dalhousie में स्टे करेंगे एंड 1 नाइट khajjiar में स्टे करेंगे। बट वहाँ जाने के बाद कंडीशंस चेंज हो गई थी, थोड़ी ज़्यादा स्नोफॉल की वजह से रोड ब्लॉक हो गई थी khajjiar वाली, तो इसी वजह से हम लोगों को 3 नाइट्स dalhousie में स्टे करना पड़ा। बट वो एक्सपीरियंस भी हमारा बहुत अच्छा रहा था। हम लोग दिल्ली में रहते हैं तो हम लोगों ने अपना टूर दिल्ली से स्टार्ट किया था। दिल्ली से सबसे पहले हम लोग गए थे पठानकोट कैंट। पठानकोट कैंट के लिए हम लोगों ने ट्रेन बुक की हुई थी, जिसकी कॉस्ट पड़ी थी 320 rupees per person in a sleeper class. ये ट्रेन थी हमारी शाम को 6 बजे, जिसने हमें ड्रॉप कर दिया था पठानकोट कैंट में रात को 3:30 बजे। पठानकोट कैंट पहुंचने के बाद हम लोगों ने वहां पर एक ऑटो रिक्शा बुक किया, जिसने हमें चार्ज किया 90 रुपीज़ 3 लोगों के लिए, और उसने हमें ड्रॉप कर दिया था पठानकोट बस स्टैंड, जो कि रेलवे स्टेशन से 3 से 4 किलोमीटर की दूरी पर था। वहाँ पर जाकर हम लोगों को थोड़ा बहुत वेट करना पड़ा, because जो पठानकोट कैंट से dalhousie की बसेज़ हैं वो 6 बजे मॉर्निंग में स्टार्ट होती हैं। पठानकोट कैंट बस स्टैंड से dalhousie के लिए, धर्मशाला के लिए आपको बसेज़ रेगुलर बेसिस पर मिल जाएंगी। हम लोगों ने अर्ली मॉर्निंग 6 बजे वाली ही बस ली थी और जिसके टिकट की कॉस्ट थी 140 रुपीज़ पर पर्सन। पठानकोट कैंट से dalhousie का जो डिस्टेंस है वो है 80 किलोमीटर्स। उसको कवर करने में बस को करीबन लग जाते हैं 3 घंटे के आसपास। नॉर्मल केसेस में क्या होता है कि बस dalhousie बस स्टैंड तक जाती है, बट हमारे टाइम पर क्या हुआ था कि स्नोफॉल इतनी ज़्यादा हो गई थी, वेदर बहुत ज़्यादा ख़राब था, dalhousie की जो रोड थी वो ब्लॉक हो रखी थी, तो बस ने हमें 6 किलोमीटर dalhousie से पहले बानीखेत एक प्लेस है वहाँ पर ड्रॉप कर दिया था। उसके आगे कोई भी बसेस, कोई भी टैक्सी वहाँ जाने के लिए मना कर रही थी। तो बनीखेत से जो dalhousie का डिस्टेंस है वो था 6 से 7 किलोमीटर। तो वहाँ पर हम लोगों ने काफ़ी लोगों से पता किया कि कोई टैक्सी जाएगी कि नहीं जाएगी। सभी टैक्सी वालों ने मना कर दिया था कि हम नहीं जाएंगे ऊपर, आपको ट्रैक करके ही ऊपर जाना पड़ेगा। तो मजबूरन हम लोगों को ट्रैक करके ही dalhousie तक जाना पड़ा। बट उसका फ़ायदा ये हुआ कि हम लोगों ने काफ़ी अच्छे अच्छे नज़ारे ट्रैक करते हुए देखे, जो कि आप टैक्सी से नहीं देख पाते। ट्रैक करते टाइम रास्ते में हमें एक टैक्सी वाला मिला भी था, जिसने बोला था कि मैं आपको 4000 रुपये चार्ज करूँगा dalhousie पहुँचाने के लिए। तो ख़राब वेदर में यही होता है कि रेट्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, तो हम लोगों को फिजिबल नहीं लगा कि हम सिर्फ 6-7 किलोमीटर के डिस्टेंस के लिए हम 4000 रुपीज़ पे करें। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि जब वेदर ख़राब हो जाता है तो रेट्स बिल्कुल चेंज हो जाते हैं। तो बानीखेत से dalhousie की जो ट्रैक की हम लोगों ने, वहाँ पर आप रोड के थ्रू भी जा सकते हो और वहाँ पर एक शॉर्टकट भी है, उसका भी आप यूज़ कर सकते हो। तो हम लोगों ने शॉर्टकट का यूज़ किया था, जिससे हम करीबन आधा एक घंटा हमारा रिड्यूस हो गया था ट्रैक का। फिर भी हम लोगों को ये 6-7 किलोमीटर कवर करने में 3 घंटों का टाइम लग गया था। वहाँ पर जाकर हम लोगों ने एक चीज़ और नोटिस की कि हमसे पहले जो टूरिस्ट लोग आए हुए थे अपनी कार लेकर, तो उनके साथ क्या हुआ था कि वो dalhousie तक अपनी कार लेकर चले गए थे पहले, फिर उसके बाद बहुत ज़्यादा स्नोफॉल हो गई तो उनकी कार वहीं पर फंस गई थी। तो उन कार को ऊपर से dalhousie से नीचे बनी खेत में लाने के लिए वहाँ के लोग 20 से 25 हज़ार रुपये चार्ज कर रहे थे उन टूरिस्ट से। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप वेदर फोरकास्ट देख कर ही वहाँ जाएँ, और वेदर अगर ज़्यादा ख़राब है तो आप क्या करोगे, बनी खेत में ही अपनी कार पार्क करके किसी टैक्सी के थ्रू आप dalhousie जाओ। अदरवाइज़ वहाँ पर बहुत सारे लोगों का बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। ऊपर से नीचे 6 से 7 किलोमीटर तक कार को नीचे लेके आना और उसका 20-25 हज़ार रुपये उन्होंने पे भी किया, उसके बावजूद भी कार सही सलामत नीचे तक नहीं पहुंच पाती है, because इतनी ज़्यादा स्नोफॉल होती है कि कार फिसलती है वहाँ पर, और उसी वजह से कार में काफ़ी ज़्यादा डेंट्स पड़ जाते हैं और आपको नुकसान हो सकता है। फिर dalhousie पहुँचने के बाद हम लोगों ने वहाँ पर काफ़ी होटल सर्च किए और जो हमें सबसे बेस्ट एंड चीपेस्ट होटल वहाँ पर मिला वो था होटल चमन पैलेस, जिसने हमें चार्ज किया था 1000 रुपीज़ पर नाइट 3 लोगों के लिए। एक्चुअली क्या हुआ था कि बैड वेदर की वजह से वहाँ पर टूरिस्ट बहुत कम आए हुए थे, तो इस वजह से हम लोगों को काफ़ी सस्ते में होटल्स मिल गए थे। मेरी पुरानी वीडियोज़ में काफ़ी लोग कमेंट करके ये बोलते हैं कि भाई आपको तो सस्ते मिल गया, हमें तो नहीं मिल रहा है। तो ये यार वेदर पे डिपेंड करता है काफ़ी कुछ, और सीज़न पे भी डिपेंड करता है कि आप किस सीज़न में उस प्लेस पर जा रहे हो। अगर आप पीक सीज़न में जा रहे हो तो रेट्स ऑब्वियसली बढ़ जाते हैं। जो रूम हमें 1000 में मिला है वो आपको 2-2.5 हज़ार रुपये में मिलेगा। तो ये काफ़ी कॉमन चीज़ है, आपको सीज़न देख के जाना चाहिए। और जिस टाइम में हम गए थे तो हम भी लकी रहे थे कि वेदर इतना ज़्यादा ख़राब था कि उसकी वजह से कॉस्ट हमारी कम हो गई थी। ये जो होटल है होटल चमन पैलेस, ये dalhousie मॉल रोड से अराउंड 400 मीटर्स के डिस्टेंस पर ही है। अब बात कर लेते हैं खाने की। dalhousie में काफ़ी सारे रेस्टोरेंट्स अवेलेबल हैं और यूजुअली पहाड़ों में जो खाने की कॉस्ट आती है वही वहाँ पर आपको पड़ेगी। लाइक लंच एंड डिनर हम 3 लोगों को पड़ा था अराउंड 500 रुपीज़ में, एंड ब्रेकफास्ट 100 to 200 rupees में 3 लोगों के लिए हो जाएगा। एक टिप मैं और आपको देता हूँ कि मेरी पुरानी वाली वीडियोज़ में बहुत सारे लोग कमेंट्स करके पूछते हैं कि यार स्नो मिलेगी कि नहीं मिलेगी, स्नोफॉल मिलेगी कि नहीं मिलेगी। देखो यार स्नोफॉल का तो किसी को पता नहीं होता, बट हम लोग क्या करते हैं कि गूगल पे आप 10 दिन का वेदर फोरकास्ट देख सकते हो आप, तो हम लोग वही देखकर अपनी बुकिंग्स करते हैं। तो इसी वजह से ज़्यादातर हर प्लेस पे हम लोगों को स्नोफॉल देखने को मिल जाती है। तो आप भी ये कर सकते हो, वेदर फोरकास्ट देखिए, जब भी उसमें दिखा रहा है कि स्नोफॉल के चांसेस हैं ज़्यादा तो तब आप अपना ट्रिप प्लान कर सकते हो। अब मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कि हम लोगों ने 3 दिन वहाँ पर क्या क्या किया। तो सबसे पहले दिन हम ट्रैक करके दोपहर में वहाँ पहुँचे थे। उसके बाद इवनिंग में बहुत ही ज़्यादा स्नोफॉल हम लोगों को देखने को मिली और हम लोगों ने फुल एंजॉय किया उसमें। पूरी रोड पर कोई भी नहीं था, सारे के सारे टूरिस्ट नीचे ऑलरेडी जा चुके थे और कुछ अपने होटल्स में स्टे कर रहे थे। पूरी रोड पर वहाँ अकेले हम ही लोग एंजॉय कर रहे थे और इतनी बड़े बड़े स्नो फ्लेक्स वहाँ पर देखने को मिले। प्रॉपर वाली स्नो जो होती है वो वहाँ पर देखने को हमें मिली। और उस दिन शाम से लेकर अगली सुबह तक पूरी रात वहाँ पर स्नोफॉल होती रही। तो जैसी एक्सपेक्टेशंस हम लोग वहाँ लेकर गए थे उससे ज़्यादा ही हम लोगों को वहाँ देखने को मिल गया था। फिर सेकेंड डे में मॉर्निंग में हम लोगों ने ब्रेकफास्ट करने के बाद जो khajjiar वाली रोड है उसको थोड़ा एक्सप्लोर किया। वहाँ पर उसी रोड पर स्टार्टिंग में आपको dalhousie स्कूल है वो आपको दिखेगा। उस स्कूल ने पूरी रोड पर वुडन डेकोरेशन की है, तो हम उसी रोड पर गए थे और काफ़ी अच्छे अच्छे व्यूज़ हम लोगों को वहाँ देखने को मिले। तो हम लोगों ने ड्रोन शॉट्स लिए, काफ़ी सारे सिनेमैटिक शॉट्स लिए और काफ़ी एंजॉय किया हम लोगों ने पूरा दिन। तो हम khajjiar वाली रोड पर ही आगे 3 से 4 किलोमीटर तक गए थे। आगे जाकर वहाँ पर एक मैगी पॉइंट आता है, वहाँ पर हम लोगों ने मैगी खाई और उसके बाद शाम को हम वापस से अपने होटल में आ गए थे। फिर नेक्स्ट डे हम लोगों को जाना था khajjiar, बट जो dalhousie से khajjiar वाला रूट है वो पूरा ब्लॉक हो रखा था स्नोफॉल की वजह से, और वहाँ के लोगों ने बताया था कि वो रूट मार्च में ओपन होता है। बट उन्होंने ये भी बताया कि अगर आपको khajjiar जाना है तो आप dalhousie से वापस नीचे बनीखेत आ जाओ और वहाँ से आप बस पकड़ लो chamba की, और chamba से आप khajjiar जा सकते हो। chamba से khajjiar का जो रूट है वो ओपन रहता है विंटर्स में भी। तो khajjiar जाने का सिर्फ एक वो तरीका है, बट हमें ये बात लास्ट डे में पता चली। बानीखेत से chamba का जो डिस्टेंस है वो ऑलरेडी 80 किलोमीटर्स था, तो वो एक दिन में पॉसिबल हमारे लिए नहीं हो पाता क्योंकि हमारी नेक्स्ट डे ही ट्रेन थी वापस दिल्ली के लिए। तो हम लोगों ने डिसाइड किया कि dalhousie में ही थोड़ा घूमते हैं। तो उस दिन का हम लोगों ने टाइम स्पेंड किया कुछ एक्स्ट्रा कंटेंट क्रिएट करने में और हम वहीं आसपास थोड़ा घूमे। फिर नेक्स्ट डे हमारी रात की ट्रेन थी पठानकोट से वापस दिल्ली के लिए। तो हम लोगों ने अर्ली मॉर्निंग dalhousie से वापस नीचे हम बानीखेत आए। उस दिन रास्ता थोड़ा क्लियर हो गया था तो टैक्सीज वहाँ पर अवेलेबल थी, बट वो भी 2000 से कम चार्ज नहीं कर रही थी। तो हम लोग नीचे बानीखेत में ट्रैक करके ही वापस आ गए थे और बानीखेत से रेगुलर बेसिस पर बसेस चलती रहती हैं पठानकोट कैंट के लिए। तो हम लोगों ने अराउंड 11-12 बजे पठानकोट कैंट के लिए बस ली और वहाँ से हमारी रात की ट्रेन थी दिल्ली की। नेक्स्ट मॉर्निंग हम लोग वापस दिल्ली आ गए। तो ये था हमारी dalhousie की ट्रिप का एक छोटा सा बजट ब्रेकडाउन। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, because इस तरीके की बजट ब्रेकडाउन वीडियोस हम इंडिया की हर प्लेस के बारे में बनाने वाले हैं, तो इससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी इन फ्यूचर भी। और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारी वीडियोस के रेगुलर बेसिस पर नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। अगर आपको हमारा dalhousie का ब्लॉग देखना है जिसमें हम लोगों ने काफ़ी सारे ड्रोन शॉट्स भी यूज़ किए हैं, तो वो वीडियो यहाँ पर आई आइकन पे आप क्लिक कर कर देख सकते हो और मैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्रोवाइड करा दूंगा। उसके साथ साथ ड्रोन शॉट्स की एक प्रॉपर वीडियो हम लोगों ने बनाई हुई है, उसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा, आप उसको भी देख सकते हो। So thank you so much guys for watching, have a happy journey.